NDRF की कुल चौदह टीमें तैनात हैं West Bengal में और इसमें ख़ास तौर पर जो अभी प्रायोरिटी एरियाज़ है, कोस्टल रीजन्स है, जिसमें खासकर साउथ ट्वेंटी फोर परगना है, कोलकाता रीजन है, हावड़ा है और ईस्ट मेदिनीपुर, ये फोकस एरिया है जहाँ पर कार्रवाई चल रही है। ये कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द जहाँ पर भी इस तरह से कुछ बाधित है तो उसको क्लियर किया जाए और स्थिति सामान्य हो।
NDRF DIG operations Mohsen Shahidi इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। सर, जो पश्चिम बंगाल में रेमल Cyclone आया है, उसका क्या इफेक्ट है इस वक्त और किस तरीके से रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है?
देखिए, कल रात्रि में इसका लैंडफॉल हुआ था और उसके बाद अभी काफ़ी उसमें सामान्य स्थिति हो गई है। जो इन्फॉर्मेशन हमें मिली है, कई जगहों पर पेड़ गिरने की रिपोर्ट्स हैं, कम्युनिकेशन लाइंस डिस्टर्ब हुए हैं, पावर लाइंस भी बाधित हुए हैं, तो इसके लिए रेस्टोरेशन वर्क जो है वो चल रहा है। इसमें NDRF की टीमें तैनात हैं और साथ में जो स्टेट एजेंसीज हैं वो भी साथ मिलकर के काम कर रही हैं।
NDRF की सर कितनी टीमें हैं और कहां-कहां पर इस वक्त रेस्क्यू ऑपरेशन कर रही हैं, लोगों को वहां से हटाने का काम किस जगह पर किया जा रहा है?
NDRF की कुल चौदह टीमें तैनात हैं West Bengal में और इसमें ख़ास तौर पर जो अभी प्रायोरिटी एरियाज़ है, कोस्टल रीजन्स है, जिसमें खासकर साउथ ट्वेंटी फोर परगना है, कोलकाता रीजन है, हावड़ा है और ईस्ट मेदिनीपुर, ये फोकस एरिया है जहाँ पर कार्रवाई चल रही है रेस्टोरेशन की।
इसके अलावा सर, जो बहुत सारी जगहों पर पेड़ गिरे हुए हैं, ये भी देखा जा रहा है, NDRF की टीमें उसमें लगी हुई हैं। जो मेन सड़कें हैं, जो शहरी इलाके हैं, वहां पर भी पानी भर गया है, तो उसके लिए किस तरीके से टीमें काम कर रही हैं?
जी, कुछ जगहों पर फ्लडिंग का कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे पास आई है और इसमें हमारे जो टीमें हैं उनके पास बोट्स होते हैं, अगर कोई परेशानी होगी तो वहाँ पर उनको मदद किया जाएगा। जो रोड ब्लॉकेज हुआ है पेड़ गिरने से, ये प्रायोरिटी एरिया है, इसलिए ये कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द जहाँ पर भी इस तरह से कुछ बाधित है तो उसको क्लियर किया जाए और स्थिति सामान्य हो।
मौसम विभाग की तरफ से किस तरीके की जानकारी इस वक्त आपको मिल रही है कि Cyclone कितना आगे निकल चुका है और अब वर्तमान में क्या सिचुएशन है?
जी, जो IMD की रिपोर्ट है वो लगातार हमारे पास मिल रही है और उसमें अभी जो सीवियर Cyclonic Storm था वो Cyclonic Storm में तब्दील हो गया है और इसकी जो अभी स्पीड है ये कम हो गई है। जो 110 120 जो लैंडफॉल के टाइम में थी, अभी ये 60 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से है, गस्टिंग स्पीड 80 है और ये एक अच्छा इंडिकेशन है। आगे जाकर के ये लैंडफॉल के बाद जब लैंड पर आता है Cyclone तो उसकी तीव्रता जो है वो और कम होती है, इसलिए ये एक्सपेक्टेड है कि शाम तक ये डीप डिप्रेशन में बदल जाएगा और आगे नॉर्थ ईस्टवर्ड जब इसका मूवमेंट होगा तो कुछ जगहों पर हैवी रेन्स हो सकता है। उसके लिए एहतियातन आसाम में, त्रिपुरा में हमारी टीमें मौजूद हैं।
यानी ज़्यादा घबराने की अब जरूरत नहीं है, सिर्फ तेज बारिश हो सकती है अलग अलग इलाकों में।
जी बिल्कुल, स्थिति काफ़ी तेज़ी से सामान्य हो रही है।
शुक्रिया सर aaj tak से बातचीत करने के लिए। कैमरामैन कृपाल सिंह के साथ जितेंद्र सिंह, aaj Tak.